सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy 2.0 पे। दोस्तों शाम के पाँच बज चुके हैं और आपके लिए सिलेक्शन वाली class best 206 month current affair, जिसमें हम लोग केवल उन्हीं चुनिंदा current affairs को पढ़ते हैं जिनके एग्जाम में आने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं दोस्तों, और इसीलिए हमारा स्टूडेंट, हमारे चैंपियन सब ज्यादा अटेम्प्ट करके आते हैं। कोई भी एग्जाम हो, चाहे वो बैंक हो, एसएससी हो, रेलवे हो, आईएएस लेवल हो या फिर स्टेट लेवल हो। तो फटाफट से जुड़ जाइए दोस्तों, सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए। सभी लोग यस सर लिख करके यहाँ पे अपनी उपस्थिति भी दर्ज करा दीजिए, लाइक करके भी आप उपस्थिति और शेयर करके उपस्थिति, गुरुदक्षिणा सब दे दीजिए दोस्तों। फटाफट से आइए बात करते हैं। सुबह साढ़े पांच बजे अपनी क्लास होती है दोस्तों, सबसे तेज सबसे पहले current affairs अगर कहीं होता है तो लेट्स क्रैक बैंक एग्जाम पे होता है। तीन बजे दोस्तों यहाँ पर मई के हम लोग रिवीजन कर रहे हैं और रात को दस बजे ये दोनों क्लास फ्री स्पेशल क्लास है दोस्तों जो डेली हो रही है। यहाँ पे मई का रिवीजन चल रहा है जो एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। ये दोनों क्लास एग्जाम ओरिएंटेड क्लास है। मई का रिवीजन क्योंकि भाई इसी मंथ से एग्जाम में क्वेश्चन ज्यादा आएंगे, और दस बजे फाइनेंशियल current affairs क्योंकि अभी भाई हुआ आरबीआई असिस्टेंट मेंस का पेपर, उसमें अप्रैल से क्वेश्चन थे तो यहाँ मई से आ सकते हैं, तो इसलिए मई का रिवीजन और यहाँ पे फाइनेंशियल current affairs. अप्रैल का रिवीजन तो हम लोग यहाँ wifistudy 2.0 पे पांच बजे रोज शाम को कर ही रहे हैं। सात बजे दोस्तों प्लस बैच अपना लॉन्च हो गया है, प्लस कोर्स, जिसमें अपन बैंकिंग के कॉन्सेप्ट की धज्जियां उड़ा रहे हैं, पोस्टमार्टम कर रहे हैं, game changer batch. Game changer क्यों? बैंकिंग के कॉन्सेप्ट से जो क्वेश्चन आते हैं तो लगता है कि पेपर टफ हो गया, और वही पांच नंबर चार नंबर आपको एक्स्ट्रा जो मिलते हैं वही आपका सिलेक्शन करा देते हैं। तो यहां पे हम लोग सारे टॉपिक नहीं पढ़ रहे हैं, नहीं कि हलवा टॉपिक बैंकिंग का इतिहास और आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी ये सब नहीं पढ़ रहे भाई। यहां हम उन टॉपिक को पढ़ रहे हैं जिनमें अपडेशन आई है, यानी कि एनबीएफसी में शुरू से एनबीएफसी क्या होता है, क्या-क्या चीजें आज तक हुई हैं और क्या अभी लेटेस्ट हुआ है। कोऑपरेटिव बैंक जिसमें क्या अभी लेटेस्ट हुआ है, क्या-क्या चीजें थी, कैसे ये शुरुआत हुई उन्नीस सौ ग्यारह बारह से। एनपीसीआई की सर्विसेज दोस्तों यूपीआई लाइट से लेके ई रूपी से लेके यूपीआई वन टू थ्री पे की लिमिट क्या चेंज हुई, भीम की लिमिट क्या चेंज हुई, इस पर चर्चा हो चुकी है इस क्लास में। और स्मॉल बैंक पेमेंट बैंक शुरू से किए कैसे कैसे आए और कैसे कैसे फिर पीएमसी बैंक घोटाले के बाद यूनिटी बैंक तक का जो है पूरा इतिहास, पूरा जो है पीएमसी बैंक घोटाले से लेकर दो हज़ार पंद्रह के नचिकेत मोर कमेटी और उषा थोराट कमेटी, यानी ये चार टॉपिक हम लोग ने दो दिन में कवर किए दोस्तों। यानी कि एक से एक चीजें यहाँ पे हो रही हैं जो एग्जाम में आने के चांसेस हैं। तो बहुत बढ़िया यहाँ पे प्लस कोर्स अपना लॉन्च हुआ है, गेम चेंजर बैच, जो गेम बदल डालेगा दोस्तों एकदम।
और PSR10 पे इस समय डिस्काउंट भी चल रहा है दोस्तों, प्राइस भी हाइक होने वाले 1 जून से, तो प्लस Subscription ले ही लीजिए क्योंकि मेरे जितने कोर्स हैं सब मिल जाएंगे उसके बाद। मेरे जितने कोर्स अभी तक मैंने पढ़ाए हैं, और मेरे ही नहीं जितने टीचर Unacademy पे हैं, थे और आएंगे, उनके जितने कोर्स थे, हैं और आएंगे, सब आपके साथ ऐड होता जाएगा। टेस्ट सीरीज भी ऐड होती जाएगी, अनलिमिटेड एक्सेस मिलता जाएगा। ये सारे लेक्चर्स की लिंक आपको GA by Piyush sir Telegram पे मिल जाएगा। बहुत सारे बैचेज हैं, आप देख सकते हैं, टेस्ट सीरीज है यहाँ पे, प्लस Subscription में उन सभी का अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा। आइकॉनिक लेते हैं तो आपको प्रेफरेंस मिलेगी प्लस वालों से ऊपर, चाहे डाउट्स पूछें Unacademy ऐप पे, चाहे आप टीचर से बात करना चाहें लाइव क्लास में, आइकॉनिक वाले को पहले मौका मिलेगा। प्लस की जो कॉस्टिंग आती है तीन सौ चौवन रुपए पर मंथ, साढ़े आठ हजार रुपए, और ये कॉस्टिंग बढ़ने वाली है दोस्तों 1 जून से बीस परसेंट बढ़ जाएगी। चार सौ सत्रह रुपए पर मंथ जो है कॉस्टिंग आइकॉनिक आती है। PSR10 code use करने पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा दोस्तों, तो इससे प्रोसेस करें। ओके, कुछ भी इनअप्रोप्रिएट लगे तो रिपोर्ट करें दोस्तों। Piyush Singh नाम से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पे मेरे सारे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। आइए शुरू करते हैं दोस्तों। किस कंपनी ने भारतीय नौसेना को स्कॉर्पियन कैटेगरी की पनडुब्बी आईएनएस वागशीर जो है कि दोस्तों डिलीवर करी है? दोस्तों अभी ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में कि छह सबमरीन जो है वो किस क्लास की जो है वो दी जा रही है इंडियन नेवी को, तो स्कॉर्पियन क्लास आपको टिक करना था एग्जाम में। प्रोजेक्ट 75 के तहत दोस्तों इसे किया जा रहा है। तीन तो दोस्तों के नाम से थे, कलवरी, खरंज और खंडेरी। कलवरी, करंज और खंडेरी। तीन वी नाम से है दोस्तों, ये छठा है। वगसीर जो है ये सिक्स्थ सबमरीन है दोस्तों, ये आखिरी सबमरीन है। वेला, वगीर और वगसीर, वेला, वगीर और वगसीर, ये छह सबमरीन है स्कॉर्पियन क्लास की, जिसे कि मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स ने बनाया। मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स, देखिए यहां पे लिखा भी हुआ है, Mazagon dock ship builders, make in India का शेयर भी बना हुआ है दोस्तों, मेक इन इंडिया का शेयर भी बना हुआ है। ये मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स की जो है दोस्तों ये जो है डॉकयार्ड है। और दोस्तों यहाँ पे अगर बात की जाए कि इसे किसके जो है उस पे सर्टिफिकेट पे जो है दिया जाता है, ये आपको बताना है कि ये किसके सर्टिफिकेट पे ये जो है सबमरीन बन रही है, ठीक है। तो दोस्तों पहले का नाम था कलवरी, दूसरे का नाम था खंडेरी, तीसरे का नाम था करंज, क ख करंज, ठीक है। और उसके बाद वगीर दोस्तों पांच, अब वेला जो है वो चौथा था, पांचवा था दोस्तों वगीर, और वगसीर है दोस्तों छठवां। तो वगसीर कौन सा है दोस्तों? सिक्स्थ है, वगसीर छठा है।
इससे क्वेश्चन जो है नाम आएगा ही आएगा। वगसीर दोस्तों हिंद महासागर की एक शिकारी रेत मछली का नाम है, इसका नाम जो है वगसीर रखा गया। दोस्तों हाल ही में किसे जो है अभी director general of military operation DGMO के रूप में अपॉइंट किया गया है? डीजीएमओ दोस्तों हमारे देश के नेक्स्ट डीजीएमओ कौन है? तो वो है मनोज कुमार कटियार। मनोज कुमार कटियार हमारे देश के डीजीएमओ है, ठीक है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों सेबी ने नियामक और प्रौद्योगिकी समाधान का लाभ उठाने के लिए अपनी सलाहकार समिति अलर्ट का पुनर्गठन किया है। इस सात सदस्यीय समिति की अध्यक्षता कौन कर रहा है? दोस्तों सेबी ने जो है अलर्ट, अलर्ट का फुल फॉर्म है advisory committee for leveraging regulatory and technology solution. इस सात मेंबर कमेटी को हेड कौन कर रहा है? तो दोस्तों ये जो है कर रहे हैं आपके सुनील वाजपेयी, सुनील वाजपेयी, ठीक है, ओके। अभी नवनीत मनोट भी सेबी की एक कमेटी की अध्यक्षता कर रहे हैं। दोस्तों सेबी 1992 में संवैधानिक अधिकार मिला 12 अप्रैल को। SEBI capital market, share market, gold market, commodity market सबको रेगुलेट करता है। और दोस्तों सेबी की जो हेड बनी है अभी बनी है आपकी आ, क्या नाम है उनका, अरे जो पहली नॉन आईएएस बनी है माधबी पुरी बुच, जो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की हेड थी, पहली नॉन आईएएस महिला, पहली प्राइवेट कंपनी से आई हुई महिला, उन्हें दो दोस्तों यहाँ पे बनाया गया, ठीक है। तो यहाँ सेबी ने जो है अपनी एडवाइजरी कमेटी का हेड सुनील वाजपेयी जी को बनाया है। जो ट्राई के प्रिंसिपल एडवाइजर हैं दोस्तों, इन्हीं के अध्यक्षता में ये चलेगा। ट्राई टेलीकॉम सेक्टर को रेगुलेट करता है। ट्राई के हेड जो है दोस्तों पीडी वाघेला जी हैं, ये भी आप यहाँ पे एक Static GK रख लीजिए, ठीक है। माधबी पुरी बुच का नाम एकदम लास्ट लाइन में लिखा भी हुआ है। दोस्तों वर्ल्ड अर्थ डे कब मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस दोस्तों हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों 22 अप्रैल को मनाया जाता है। 22 मार्च को वाटर डे मनाया जाता है और 22 अप्रैल को अर्थ डे मनाया जाता है हर साल, ठीक है। चलिए दोस्तों रूस की नई परमाणु सक्षम इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल का क्या नाम है जो दुनिया के किसी भी लक्ष्य को भेद सकती है? What is the name of Russia's new nuclear capable intercontinental missile that can strike any target in the world? तो दोस्तों ये जो है इसका नाम सरमत है। रशिया ने इस युद्ध की परिस्थिति में एक ऐसी मिसाइल को जो है परीक्षण किया है सरमत का।
दोस्तों रसिया की कैपिटल मॉस्को है, रूबल यहाँ करेंसी है। दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन अगर किसी ने दिया था तो रशिया ने दिया था, जिसका नाम था स्पुतनिक फाइव। दोस्तों रशिया से ही हमें ब्रह्मोस मिसाइल मिलकर के हम लोग बनाते हैं, अतुल दिनकर राणे जिसके हेड हैं, और फिलीपींस को हम लोग वो ब्रह्मोस मिसाइल दे रहे हैं। उसकी अभी हम लोग ने आईएनएस दिल्ली से परीक्षण किया, आईएनएस विशाखापट्टनम से किया, आईएनएस चेन्नई से भी परीक्षण किया है। दोस्तों साढ़े तीन सौ किलोमीटर इसकी रेंज है, जिसकी सुखोई से भी परीक्षण हुआ, अंडमान निकोबार आइलैंड से भी हुआ और उड़ीसा के अब्दुल कलाम द्वीप से भी हुआ। ब्रह्मोस एक परीक्षण हम लोगों ने पाकिस्तान में भी गलती से किया था। दोस्तों ऑयल इंडिया लिमिटेड ने किस राज्य में भारत के पहले first pure green hydrogen plant 99.99% pure green hydrogen plant दोस्तों किस राज्य में जो है यहां पे उद्घाटन किया गया है? तो दोस्तों हाइड्रोजन प्लांट अगर होगा तो जोरहट आसाम होगा, अगर एथेनॉल प्लांट होता तो उसका आंसर होता बिहार, अगर एथेनॉल प्लांट होता तो बिहार आंसर होता, अगर हाइड्रोजन प्लांट है तो दोस्तों जोरहट में जो है आसाम में ये जो है हुआ है। जो भी हुआ है दोस्तों वो आसाम में हुआ है। ऑयल इंडिया लिमिटेड ने भारत की दूसरी सबसे बड़ी जो हाइड्रोकार्बन खोज करता है, उसी ने जोरहाट में आसाम में भारत के पहले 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 99.999999% शुद्ध ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्लांट का उद्घाटन किया है। ठीक है, यह संयंत्र दोस्तों, this plant is also the first in India to utilize the anion exchange membrane technology. Anion exchange membrane technology का यूज करने वाला ये पहला प्लांट है, पहला संयंत्र। दोस्तों जोरहाट असम की बात हो रही है तो आसाम की कैपिटल दिसपुर है, मुख्यमंत्री हेमंत बिश्वा शर्मा है, ये बैडमिंटन फेडरेशन के हेड भी हैं। इन्हीं के फेडरेशन हेड बनने के बाद थाईलैंड ने में भारत ने पहली बार इंडोनेशिया को हरा करके थॉमस कप जीता है, जो कि बैडमिंटन का वर्ल्ड कप कहा जाता है। पुरुषों का थॉमस कप होता है, महिलाओं का उबर कप होता है, जो साउथ कोरिया जीती। पर्यटन संजीवनी यहाँ यहाँ की योजना है, स्वयं योजना यहाँ की है, धनवंतरी, अपना अपन घर, अरुंधति योजना, अभिनंदन योजना, उत्तरन अरुणोदय योजना, प्रणाम योजना, भाषा गौरव स्कीम, ये सब यहाँ की योजना है। शिशु सेवा योजना है दोस्तों, साढ़े तीन हजार रुपये पर मंथ।
दिया जा रहा है वो अनाथ हुए बच्चों को। प्रोजेक्ट निरामय योजना, प्रोजेक्ट आरोहण योजना और रा, रात में फेरी सर्विसेज के लिए night navigation mobile app launch करने वाला पहला राज्य। भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क ये एग्जाम में पूछ चुका है, जोगी गुफा बोंगई गांव में। दोस्तों जीआई टैग यहाँ के काजी नींबू को मिला है, तेजपुर लीची को मिला है और जुडिमा राइस वाइन को भी मिला है। आसाम में दोस्तों टाटा कंपनी ने सात कैंसर हॉस्पिटल ओपन किए, जिसके लिए इन्हें असम वैभव अवार्ड मिला है। दोस्तों लवलीना बोरगोहेन यहाँ पे बॉक्सिंग जीत के आई हैं वेल्टर वेट कैटेगरी में, टोक्यो में ओलंपिक में पहली महिला है जिन्होंने मेडल जीता है असम में। लवलीना बोरगोहेन को समग्र शिक्षा अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया असम में, एएसपी भी बनाया गया दोस्तों, और इन्हें असम वैभव अवार्ड मिला, रतन टाटा को असम गौरव अवार्ड मिला है। दोस्तों यहाँ पे मानस नेशनल पार्क है जो भूटान तक फैला है, यहाँ पे काजीरंगा नेशनल पार्क है, ये दोनों वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। काजीरंगा एक सिंग वाले गैंडे के लिए फेमस है। अभी वन ऑन राइनो से दो दो क्वेश्चन एग्जाम में आए थे। एक वर्ल्ड बैंक ने वाइल्ड लाइफ जो है बॉन्ड भी जारी किया है जो वन ऑन राइनो के लिए ही है, लेकिन साउथ अफ्रीका के राइनोस के लिए है। दो जंगलों में राइनोस के लिए उसे जो है लॉन्च किया गया था, करीब डेढ़ सौ मिलियन का वो बॉन्ड था। खैर काजीरंगा दोस्तों सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला पहला नेशनल पार्क है। यहाँ ओरांग नेशनल पार्क है जिसका नाम राजीव गांधी जी के नाम पे था, अब राजीव गांधी जी का नाम यहाँ से हटा दिया गया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे डिब्रूगढ़ साइखोवा नेशनल पार्क भी है। डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक सबसे बड़ी ट्रेन, सबसे लंबी दूरी तय करने वाली विवेक एक्सप्रेस चलती है। डिब्रूगढ़ पे ही बोगीबिल ब्रिज है दो, जो कि दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी पे सबसे लंबा रेलवे ब्रिज है जो असम से अरुणाचल को जोड़ता है। दोस्तों यहीं पर जो है मानस नामेरी, नामेरी नेशनल पार्क भी है। पांच नेशनल पार्क पहले थे, लेकिन अभी दो नेशनल पार्क और ऐड हो गए, रायमोना नेशनल पार्क और देहिंग पटकाई नेशनल पार्क। तो देहिंग पटकाई भारत का एकदम नवीनतम नेशनल पार्क है जो आसाम में ही ओपन हुआ है। दोस्तों सर्बानंद सोनोवाल आयुष मंत्री और पोर्ट शिपिंग और वाटरवे मिनिस्टर यहीं के हैं, जो पूर्व मुख्यमंत्री थे असम के, अभी जो है माजुली आइलैंड से एमपी हैं। माजुली आइलैंड दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड है। तो दोस्तों वहां पे आ, क्या कहते हैं, इसीलिए वाटर वे का उनको बहुत अच्छा जो है अनुभव भी है। ओके, तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम लोगों ने बहुत सारी बातें इस पर करी। एक भूपेन हजारिका जो आसाम के सिंगर थे, उन्हें भारत रत्न मिला, अभी आखिरी उन्हीं को मिला था मरणोपरांत। उनके नाम से भी एक पुल बनाया गया है जो भारत का सबसे लंबा रोड ब्रिज है, जो सबसे लंबा रोड ब्रिज है, जिसे कि ढोला सादिया ब्रिज भी कहते हैं, ढोला सादिया ब्रिज भी कहते हैं। ठीक है, समझ गए। चलिए दोस्तों, which became India's first state to install L route server to provide uninterrupted internet access. निर्बाध इंटरनेट एक्सेस प्रदान करने के लिए एल रूट सर्वर स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो भारत का पहला राज्य राजस्थान बन गया, जो एल रूट सर्वर का यूज करके निर्बाध इंटरनेट एक्सेस देगा। दोस्तों, नई सुविधा राजस्थान के भामाशाह स्टेट डेटा सेंटर में स्थापित की गई और इसे Internet Corporation for Assigned Names and Numbers ICANN के सहयोग से बनाया गया। दोस्तों, भामाशाह जी वही व्यक्ति थे जिन्होंने महाराणा प्रताप की मदद करी थी, पैसे दे करके, अपना सर्वस्व दे करके कि वो सेना बनाए और अकबर की सेना से युद्ध लड़े। दोस्तों, राजस्थान 30 मार्च को दोस्तों इसने जो है अपना स्टेटहुड डे मनाया। पहले इसका नाम राजपूताना हुआ करता था। जयपुर यहाँ की कैपिटल है, जिसे हम पिंक सिटी कहते हैं, जहाँ auto bank note processing centre भी ओपन हुआ, जहाँ बीसीसीआई भारत का दूसरा सबसे बड़ा, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम बना रहा है। जयपुर दोस्तों सिटी ऑफ हैंडीक्राफ्ट और फोक आर्ट चुना यूनेस्को ने इसको, और श्रीनगर को भी चुना है। ठीक है दोस्तों, अशोक गहलोत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, गवर्नर हैं कलराज मिश्रा। प्रशासन गांव के कंपेन यहाँ पे शुरू हुआ, इंडिया रसोई योजना यहाँ पे शुरू हुआ, चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना, मुख्यमंत्री अनुप्रीति कोचिंग योजना, ठीक है, और मिशन निर्यातक बनो योजना, घर घर औषधि योजना, और रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व अभी यहाँ का बावनवा टाइगर रिजर्व भारत का और राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व बना। रिन्यूएबल एनर्जी में दोस्तों तो तमिलनाडु टॉप पर है, लेकिन सोलर एनर्जी में राजस्थान टॉप पर है। जो हमारे जो मिनिस्टर हैं वो जो है आ, क्या कहते हैं इन्वायरमेंट वाले, वो यहीं से चुन के आते हैं, भूपेंद्र यादव, है ना। दोस्तों राजस्थान के लोंगेवाला पोस्ट पर भारत का सबसे बड़ा तिरंगा फहराया गया 15 जनवरी को आर्मी डे के दिन, आर्मी डे के दिन दोस्तों।
ठीक है, यहीं पर बोल्ड मिशन शुरू हुआ था दोस्तों, बोल्ड मिशन शुरू हुआ था उदयपुर में, bamboo oasis on land in drought. National highway 925 पर पहला इमरजेंसी लैंडिंग फील्ड भी यहीं पर शुरू हुआ था। पहला इमरजेंसी लैंडिंग फील्ड यहीं पर बनाया गया था एन एच 925 पर। नेशनल हाईवे पर इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई सुखोई की, हरक्यूलिस की, ग्लोब मास्टर की, सबकी जो है हेलीकॉप्टर्स की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई थी। ठीक है दोस्तों, उस बैंक का नाम बताइए जिसने हाल ही में डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स एकत्र करने के लिए सीबीडीटी और सीबीआईसी के साथ एक टाई अप किया है। बाड़मेर में N H two five A, very good. बाल विवाह को वैलिड किया, वेरी गुड। परमाणु परीक्षण पोखरण में 11 मई technology day, very good. Competition exam के लिए फ्री ट्रेवल राजस्थान की बस से, वेरी गुड। और कुछ बोल्ड कैंपेन जो है बीएसएफ के द्वारा चलाया गया, मोदी जी ने उद्घाटन किया था, बिल्कुल। यहाँ पे बहुत सारे गंगौर फेस्टिवल, वेरी गुड। यहाँ पे नेशनल पार्क है केवलादेव, रणथंभौर, मुकुंदरा, माउंट आबू डेजर्ट, सीता माता, सरिस्का, बहुत सारे नेशनल पार्क हैं दोस्तों। यहाँ पे दिलवारा जैन मंदिर भी है माउंट आबू में, very good. Darra national park, very good. Jaipur में एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर है, वहाँ नाबार्ड के साथ टाई अप भी हुआ है। चिरंजीवी योजना, वेरी गुड। सरिस्का में आग लग गई थी, बिल्कुल। 27 टाइगर मरे नहीं हैं, पता मरे हैं नहीं, 27 टाइगर हैं वहां पे। तो दोस्तों अगर हम लोग यहां पे बात करें डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स, डायरेक्ट टैक्स किसे कहते हैं? इनकम टैक्स को और कॉर्पोरेट टैक्स को डायरेक्ट टैक्स कहते हैं, जो आपकी इनकम पे लिया जाता है, और कॉर्पोरेट टैक्स कंपनियों की इनकम पे लिया जाता है। इनडायरेक्ट टैक्स में हम लोग जीएसटी को कहते हैं, एक्साइज ड्यूटी या कस्टम ड्यूटी को कहते हैं, क्योंकि वो वस्तुओं पे लिया जाता है। जो वस्तुओं पे लिया जाता है, हम वस्तु खरीदते हैं और हम टैक्स पे कर देते हैं इनडायरेक्टली, हमें पता भी नहीं चलता। हम सामान खरीदते हैं और पे कर देते हैं और हम व्यापारी को देते हैं, व्यापारी सरकार को देता है, इनडायरेक्ट टैक्स कहलाता है। दोस्तों सीबीडीटी के हेड जो हैं और सीबीआईसी के हेड कौन है? तो सीबीडीटी के हेड संगीता सिंह है शायद, और सीबीआईसी के हेड विवेक जौहरी है। ठीक है, बात समझ में आ गया, क्लियर है। इसके बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि धनलक्ष्मी बैंक की, तो धनलक्ष्मी बैंक का हेडक्वार्टर थ्रिसूर केरला में है। और के सिवन का नाम आपने सुना होगा, के सिवन जो है ये इसरो के पूर्व हेड थे, अब इसरो के हेड हैं एस सोमनाथन। तो धनलक्ष्मी बैंक के हेड कौन है दोस्तों? जे के सिवन। कौन है? जे के सिवन है, जे के सिवन है। ठीक है, समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। अजीत सिंह नहीं है, अजीत सिंह और जेबी महापात्रा गए, बहुत बड़े नक्श कट गए, बाग कटे हो गया उन लोग का, समझ रहे हो। तो दोस्तों धनलक्ष्मी बैंक, तो भाई इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन में यहाँ पे टाइम दिया, जो भी ऑर्गेनाइजेशंस थे उसके बारे में बताया, ताकि आप लोग का जो कंफ्यूजन है जेबी महापात्रा वाला और एम अजीत कुमार वाला वो सब मिट जाए और आपके दिमाग में संगीता सिंह आ जाए और विवेक जौहरी आ जाए। जेबी महापात्रा की जगह सीबीडीटी में संगीता सिंह और जेबीआईसी में एम अजीत कुमार की जगह विवेक जौहरी। तो आप लोग हमको thank you बोल दीजिए, हम आप लोगों का thank you ले लेंगे। दोस्तों हाल ही में किस पेमेंट बैंक ने अपने फाइनेंशियल प्रोडक्ट को डेवलप करने के लिए स्टार्टअप को, कल क्योंकि परसों एग्जाम है और आज आपको ये पता चल गया, कितनी अच्छी बात है, स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए फिनक्लुएशन platform लॉन्च किया है। तो फिनक्लुएशन platform किसने लॉन्च किया है, किस पेमेंट बैंक ने? तो दोस्तों ये इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक जो भारत का पहला सरकारी पेमेंट बैंक है, अपना बैंक आपका बैंक आपके द्वार, जे वेंकट रमू इसके हेड है। उधर जे के सिवन थे, इधर जे वेंकट रमू है। तो दोस्तों इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक 2018 में आया था, है ना। ओके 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 ओके, अरे thank you क्या जरूरत थी, तो मेरा फर्ज था, अरे इसकी क्या जरूरत थी। तो दोस्तों इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक भारत का पहला ऐसा सरकारी पेमेंट बैंक है जो स्मॉल फाइनेंस बैंक में कन्वर्ट हो जाएगा पांच साल का ऑपरेशन पूरा करने के बाद। पांच साल का ऑपरेशन पूरा करने के बाद। दोस्तों भारत में ग्यारह पेमेंट बैंकों को 2015 में लाइसेंस दिया गया था, लेकिन जो है खाली छह काम कर रहे हैं, पांच ने मना कर दिया। किसने? आइडिया ने, आदित्य बिरला ने मना किया, वोडाफोन ने मना किया, और टेक महिंद्रा ने मना किया, चोला मंडलम ने भी मना कर दिया। खैर, मना करने वालों का हम लोग क्यों जिक्र कर रहे हैं, सन फार्मा के मालिक दिलीप सांघवी ने भी मना कर दिया। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो यहां पे जो है, जो काम कर रहे हैं उनकी बात कर लेते हैं। ये सब काम कर रहे हैं। इसके अलावा जियो काम कर रहा है, जियो पेमेंट बैंक, और दोस्तों पेटीएम पेमेंट बैंक भी काम कर रहा है। पेटीएम पेमेंट बैंक को नए अकाउंट खोलने से प्रतिबंधित किया गया है, नए अकाउंट ये नहीं खोल सकते हैं। जियो पेमेंट बैंक में एसबीआई का 30% शेयर है, रिलायंस इंडस्ट्री का 70% है। ठीक है, ओके दोस्तों, एयरटेल पेमेंट बैंक भारत का पहला पेमेंट बैंक है जो 2017 में आया था। अनुब्रत विश्वास इसके हेड है, दिल्ली हेडक्वार्टर है। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का भी दिल्ली ही हेडक्वार्टर है। पेटीएम पेमेंट बैंक का नोएडा हेडक्वार्टर है, जियो का, एनएसडीएल का, इन सब का मुंबई हेडक्वार्टर है। ओके, क्योंकि कल हम लोगों ने, जब हम लोग ने प्लस बैच में पेमेंट बैंक और स्मॉल बैंक के सबके हेड पढ़े, सबके ईयर पढ़े, सबकी टैगलाइन पढ़ी और सबका हेडक्वार्टर भी पढ़ा कल शाम को 7 बजे। एक एक चीज को बड़े डिटेल में पढ़ाया है मैंने। स्मॉल बैंक, पेमेंट बैंक की एक एक टैगलाइन याद कराई है कल आपको, एक एक हेड पढ़ाया है। और इसके अलावा आपको एनपीसीआई की सारी सर्विसेज पे क्वेश्चन आंसर किया है, यूपीआई 123 पे से लेके यूपीआई के भीम के जो नया जो स्लैब आया है 1 लाख रुपए का, उस पर भी हम लोगों ने चर्चा करी। बहुत सारी चर्चा कल हम लोगों ने करी है। कल 2 टॉपिक खत्म किया, परसों 2 टॉपिक खत्म किया, कल भी 2 टॉपिक खत्म किया हम लोगों ने गेम चेंजर बैच में। किसमें? गेम चेंजर बैच में। तो दोस्तों पेमेंट बैंक में इतने लोगों ने मना क्यों किया? क्योंकि पेमेंट बैंक लोन नहीं दे सकता। और पेमेंट बैंक दोस्तों 2 लाख से ऊपर का डिपॉजिट भी एंड ऑफ डे में एक्सेप्ट नहीं कर सकता। ये दो वजहें थी जिसकी वजह से पेमेंट बैंक का मतलब आदमी कमाएगा नहीं तो फिर क्यों खोलेगा, समाज सेवा करने के लिए क्या? तो जब लोन ही नहीं दे सकता, अच्छा निवेश भी नहीं कर सकता, वो केवल सरकारी बॉन्ड में ही निवेश कर सकता है 75% और 25% अदर बैंक में। यानी देखा जाए तो पेमेंट बैंक का एसएलआर जो है वो 75% हो जाता है। तो ये सब वजह हैं, इसीलिए पेमेंट बैंक 100 करोड़ से ही शुरू हो रहा है आज भी, और कोई नया पेमेंट बैंक शुरू ही नहीं हो रहा है। ये 11 को लाइसेंस दिया गया, ये 6 बच गए, उधर 10 को लाइसेंस दिया गया था, 2 और आ गए, इस यूनिटी भी आ गया, शिवालिक भी आ गया, 12 हो गए स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो स्मॉल फाइनेंस बैंक तो सक्सेसफुल हो गया, लेकिन पेमेंट बैंक फ्लॉप हो गया।
ये कॉन्सेप्ट। अब ये लोग भी स्मॉल बैंक बन जाएंगे पांच साल का अपना टेन्योर पूरा करने के बाद। नचिकेत मोर कमेटी के रिकमेंडेशन पर पेमेंट बैंक आई थी। अभी दोस्तों पोस्ट ऑफिस की डेढ़ लाख ब्रांचेस में जो सेविंग अकाउंट है उसमें एनईएफटी आरटीजीएस की परमिशन मिल गई है, यानी वो धीरे धीरे सीबीएस कनेक्टेड होता चला जा रहा है। दोस्तों उस पद्म पुरस्कार विजेता का नाम बताइए जिन्होंने हाल ही में तीन वर्षों के लिए भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के रूप में जो है दोस्तों अपॉइंट हुए हैं। तो दोस्तों प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर कौन है? अजय कुमार सूद। कौन है? अजय कुमार सूद। अच्छा, जिस दिन ये बने थे उसी दिन नीति आयोग के सुमन बेरी भी उपाध्यक्ष बने थे। राजीव कुमार की जगह नीति आयोग में वाइस प्रेसिडेंट बने थे। वाइस प्रेसिडेंट ही मेन होता है वहां पे, क्योंकि प्रेसिडेंट प्रधानमंत्री है, उनके पास समय कहाँ है। तो नीति आयोग के जो वाइस प्रेसिडेंट है सुमन बेरी बने। अब मेरे दिमाग में अजय कुमार सूद घुस गया। अब मैंने कई दिन पढ़ा दिया तुम लोग को नीति आयोग के वाइस प्रेसिडेंट अजय कुमार सूद बने। देखो कोई टीचर अपनी गलती नहीं बताता, लेकिन हम अपनी गलती बताते हैं कि हमने ऐसा किया था दो तीन दिन तक। फिर जो है हमको किसी ने सत्य का ज्ञान कराया कि सर वो तो सुमन बेरी बने हैं ना नीति आयोग के। हम कहे हाँ यार बात तो तुम सही कह रहे हो, तो हम अजय सूद क्यों बोल रहे हैं? तो फिर पता चला ये दोनों अपॉइंटमेंट एक ही दिन हुआ था, तो मेरे में मिक्स हो गया, एक ही दिन में मैंने दोनों पढ़ाए थे। तो दोस्तों प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर के विजय राघवन जी थे, उनकी जगह अजय कुमार सूद बने हैं और सुमन बेरी नीति आयोग के उपाध्यक्ष बने। बात समझ में आ गया कि नहीं? Very good. नीति आयोग के जो सीईओ हैं वो अमिताभ कांत हैं। Good evening Bharat Bhushan ji, good evening. Vinay Mohan Kwatra foreign secretary बने हैं, बिल्कुल सही बात है। और उनकी जगह बने हैं, किनकी जगह? हर्षवर्धन सिंगला की जगह। तो हर्षवर्धन सिंगला फॉरेन सेक्रेटरी थे, तो वो क्या हो गए अब? वो क्या हो गए अब? तो वो हो गए आपके जी ट्वेंटी के कोऑर्डिनेटर, क्योंकि जी ट्वेंटी अगला यही होने वाला है। और जी ट्वेंटी के शेरपा है पीयूष गोयल जी, ठीक है। और दोस्तों प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर ये हैं। चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है हमारे देश में? अनंत नागेश्वरन। दोस्तों नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है हमारे देश में? Ajit Doval. Principal economic adviser कौन है दोस्तों हमारे देश में? संजीव सान्याल। प्रधानमंत्री की इकोनॉमिक एडवाइजरी कमेटी में भी संजीव सान्याल है, रतन वटल हैं, विवेक देबरॉय शायद उस कमेटी के हेड हैं। समझ गए? चलिए तो प्रसिद्ध जीव विज्ञानी के राघवन का ये स्थान लेने जा रहे हैं अजय कुमार सूद। अजय कुमार सूद हैं कौन? ऑनररी प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स में आईआईएससी बेंगलुरु, जो बेस्ट इंस्टीट्यूट कहा जाता है देश का, उसमें। ठीक है, ये प्रधानमंत्री के science technology innovation advisory council के भी मेंबर हैं। तो प्रधानमंत्री जी ने काउंसिल बना रखी है, साइंस टेक्नोलॉजी वाला एडवाइजरी ये देंगे, उसकी एक टीम बना रखी है बढ़िया बढ़िया लोगों की, इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल की एक टीम बना रखी है। किसी ने पूछा था 2014 में मोदी जी से कि भाई आप तो पी चिदम्बरम साहब बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट थे, डॉक्टर मनमोहन सिंह बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट थे, और पी चिदम्बरम साहब ने कहा था कि मोदी जी को इकोनॉमिक्स का उतना ही ज्ञान है जितना कि एक डाक टिकट पे लिखा जा सकता है। तो उनसे पूछा गया जब मोदी जी से कि क्या ये बात सच है, तो क्या हाँ बिल्कुल सच है, इकोनॉमिक का तो हमें कोई ज्ञान नहीं, हमने पढ़ा नहीं है कभी इकोनॉमी। तो कहे तो क्या करेंगे, कैसे देश चलाएंगे हम? क्या इन ये पी चिदम्बरम और मनमोहन सिंह जैसे हम अप, अपनी टीम बनाएंगे, ऐसे लोगों का टीम बनाएंगे और वो हमें राय देंगे कि हमें क्या करना है। तो <laughs> वो जो है वो तो ये समझ होती है भाई। अकबर तो पढ़ा लिखा नहीं था, सबसे ज्यादा अनपढ़ था, और उसने जितना अच्छा शासन चलाया उतना किसी ने नहीं चलाया, क्योंकि पढ़ाई लिखाई से समझ का कोई अंतर नहीं। समझ जो है कि किसी चीज को कैसे यूज करना है, वरना बड़े बड़े आईएएस लोग जो हैं वो किसी अनपढ़ मंत्री के अंडर में जो है कि उनकी जी हजूरी नहीं कर रहे होते, क्योंकि समझ होनी चाहिए राज करने के लिए। राज करना एक अलग चीज है, वो समझ होनी चाहिए, उसके लिए पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं है। जैसे कि अब क्या बताएं, हमारे कांग्रेस के अध्यक्ष भी हैं, बहुत पढ़े लिखे हैं, हमारे अखिलेश यादव जी भी बहुत पढ़े लिखे हैं, हुट हुट हुर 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 कर रहे थे सदन में विधान, अब उनको विधानसभा भेज दीजिए, चाहे भेज दीजिए वहां पे लंदन में, हुट हुट हुर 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 करेंगे, तो भाई जो आदत होती है वो नहीं जाती है। तो दोस्तों ग्लोबल आयुष इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन समिट है जिसको प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस शहर में इनॉग्रेट किया? तो वैश्विक आयुष निवेश और नवाचार शिखर सम्मेलन जो है इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो है ये किया है गांधीनगर में। कहाँ किया है? गांधीनगर में। और इनके साथ कौन थे? मॉरिशस के प्रधानमंत्री भी थे दोस्तों, और डब्ल्यू एच ओ के हेड भी थे। डब्ल्यू एच ओ के हेड टेड्रोस गेब्रेसियस फिर से चुने गए हैं। इथियोपिया अदिस अबाबा बिर से आते हैं। इथियोपिया की कैपिटल अदिस अबाबा, बिर करेंसी, अभी पूछा था एग्जाम में बिर किसकी करेंसी है। मॉरिशस, पोर्ट लुइस और रुपया करेंसी मॉरिशस के प्रवीण जगन्नाथ जी। मॉरिशस को एग्जिम बैंक ने 190 करोड़ का लोन भी दिया है मेट्रो बनाने के लिए, इसलिए महात्मा गांधी के नाम से एक मेट्रो स्टेशन भी बना रहे हैं। मॉरिशस को हमने एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर भी दिया है, एम के थ्री ध्रुव हेलीकॉप्टर, जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने बनाया है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने बनाया है।
बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों इसके अलावा ये तीनों लोग, ये है टेड्रोस अधनॉम WHO के हेड, ये मोदी जी, ये प्रवीण जगन्नाथ और ये गुजरात के मुख्यमंत्री। ये लोग इसके पहले एक दिन पहले जामनगर में जाकर के WHO का global centre in traditional medicine का उद्घाटन कर चुके थे। दोस्तों इसी जामनगर में आईएनएस वलसुड़ा है, जो आईएनएस वलसुड़ा को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड मिला है। आईएनएस वलसुड़ा को दोस्तों प्रेसिडेंट कलर अवार्ड भी इस बार का दिया गया। इसी जामनगर में रिलायंस की रिफाइनरी है दोस्तों, जहां पे दुनिया का सबसे बड़ा चिड़ियाघर रिलायंस बनाने जा रही है। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में बनासकांठा जिले के दियोदार में एक नया डेयरी कॉम्प्लेक्स और आलू प्रसंस्करण संयंत्र राष्ट्र को समर्पित किया। यह किस राज्य में? भाई इलेक्शन कहाँ है? इलेक्शन कहाँ है? तेलंगाना में है, गुजरात में है। तो गुजरात में मोदी जी जो है यहाँ पे इस संयंत्र का उद्घाटन किया है इन्होंने गुजरात में। ठीक है, क्लियर है। ऐसे इन्होंने बहुत सारी चीजें जो है दोस्तों गुजरात में शुरू करी हैं, भुज में बहुत सारी। दोस्तों भारत में सिविल सेवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? भारत में सिविल सेवा जो है फर्स्ट जूलॉजिकल पार्क क्या होता है? सबसे बड़ा चिड़ियाघर, चिड़ियाघर को जूलॉजिकल पार्क कहते हैं। इंडिया का पहला जूलॉजिकल पार्क जो है वो जूलॉजिकल पार्क नहीं है, वो जियोलॉजिकल पार्क है। और ये जियोलॉजिकल पार्क जो है ये एमपी में ओपन हुआ है, ये एमपी में ओपन हुआ है। भेड़ा घाट, लम्बेड़ा घाट जो कि नर्मदा नदी के बीच में दोनों तरफ समंदर, अरे संगमरमर के पहाड़ हैं, वहां पे ओपन हुआ है, जहां पे डायनासोर का जीवाश्म मिला था। दुनिया का पहला जो है फोसिल्स मिला था डायनासोर का, वहीं पर मिला था दोस्तों। ठीक है, तो सिविल सर्विसेज डे दोस्तों किस दिन मनाया जाता है? जो है ये 21 अप्रैल को मनाया जाता है। दोस्तों सिविल सर्विसेज को वाले जो होते हैं वो आईएएस कहलाते हैं, और पहले ये आईसीएस कहलाता था अंग्रेजों के जमाने में पोस्ट, इंडियन सिविल सर्विसेज, इसीलिए आज भी सिविल सर्विसेज ही कहा जाता है। पहला आईसीएस ऑफिसर बने थे सत्येंद्र नाथ टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बड़े भाई साहब, भारत के पहले भारतीय आईसीएस ऑफिसर। पहले अंग्रेज ही बनते थे, अंग्रेज किसी और को बनने ही नहीं देते थे, इंडियन कोई पहुंच भी गया तो फेल कर देते थे। दोस्तों सिविल सर्विसेज के लिए अभी इनको ट्रेंड करने के लिए एक मिशन भारत में चलाया जाता है जिसका नाम है मिशन कर्मयोगी। मिशन कर्मयोगी के लिए वर्ल्ड बैंक दोस्तों जो है लोन दे रहा है, वर्ल्ड बैंक जो है वो लोन दे रहा है, ये बात भी याद रखिएगा। ठीक है, याद रखेंगे सब लोग। वर्ल्ड बैंक की बहुत सारे मिशन है, रैंप मिशन है एमएसएमई के लिए, और रिवॉर्ड मिशन है वाटर शेड मैनेजमेंट के लिए, स्टार्स मिशन है स्टेट्स की टीचिंग और रीडिंग को जो है बढ़िया करने के लिए। बात समझ गई? क्या हो गया नेहा, कैसा हाथ वाथ जोड़ रहे हो?
तो दोस्तों यहां पे अगर बात की जाए तो यूएसए की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस की रक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Who has been appointed as USA Vice President Kamala Harris defence adviser? तो दोस्तों शांति सेठी को जो है इनकी रक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। कमला हैरिस, कमला हैरिस हमारे ही देश की हैं, इनकी माता जी तमिलनाडु की राजगोपालन जी हैं और ये जो है इनकी जो बनी है रक्षा सलाहकार वो शांति सेठी बनी है। ऐसे ही आपको बताना है कि दोस्तों एक राज अय्यर करके थे जो यूएस आर्मी में चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर बने थे, ये भी यूएस आर्मी में अपना एक स्थान जो है बढ़िया किए थे। ठीक है, Ketanji Brown first black women जज बनी अमेरिका में, यह अनमोल बता रहे हैं, वेरी गुड। अच्छा प्रणाम कर रहे हो, कोई बात नहीं, प्रणाम प्रणाम, आपको भी प्रणाम। तो दोस्तों यहां पे जो है बात अगर हम लोग करें अमेरिका की, तो अमेरिका में नासा में जो एक्टिव चीफ बनी थी वो बनी थी दोस्तों भाव्या लाल। परसिवरेंस मिशन मंगल मिशन की हेड बनी थी आ, स्वाति मोहन। राजाचारी अंतरिक्ष गए थे दोस्तों, और राजाचारी के बाद अन्ना मेनन भी अभी जो है अंतरिक्ष जा रहे हैं। तो ये सब भारतीय हैं जो दुनिया में नासा में भी अपनी स्थान बनाए हुए हैं। इसके बाद चाहे आईबीएम की बात करें, अरविंद कृष्णा साहब आईबीएम के हेड हैं, जो कि अभी अमेरिका के रिजर्व आरबीआई में, यानी अमेरिका के फेडरल रिजर्व ऑफ न्यूयॉर्क के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में शामिल हो गए। ट्विटर जिसको कि एलॉन मस्क ने 44 बिलियन में खरीदा, उसके सीईओ एक इंडियन है पराग अग्रवाल ट्विटर के। चाहे सुंदर पिचाई को ले लीजिए, गूगल और अल्फाबेट के हेड हैं, चाहे सत्या नडेला को ले लीजिए, माइक्रोसॉफ्ट के हेड हैं। भाई भारतीय हर जगह छाए हुए, शांतनु नारायण एडोब वाले। सत्या नडेला सुंदर पिचाई को तो इस बार पद्म भूषण सम्मान दिया गया है। पद्म भूषण इन दोनों लोगों को दिया गया है दोस्तों, इन दोनों को दिया गया। उसके बाद साइरस पूनावाला और सुचित्रा इल्ला को दिया गया वैक्सीन बनाने के लिए। इन दोनों लोग को भारत का नाम रोशन करने के लिए दिया गया है। इसके अलावा एक सिरिसा बंदला करके लड़की थी, वो ब्रिटेन में वर्जिन गैलेक्टिक कंपनी की तरफ से छह अंतरिक्ष यात्रियों में से एक थी जो कि अंतरिक्ष गई थी, सिरिसा बंदला। ठीक है, कैनेडियन एम्बर ब्रेकन जो है world press photo of the year जीते हैं। वो जो क्रॉस वाले जो स्कूल यूनिफॉर्म में फोटोज थे वो वाला ना। हम्म unite United Nation US National Academy of Science के कबल बाबा चुने गए, वेरी गुड। सिरिसा तेलंगाना की है, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्वांटम कंप्यूटिंग पर वर्चुअल नेटवर्क सेंटर स्थापित करने के लिए भारत ने किस देश के साथ टाई अप किया है? तो भारत ने टाई अप किया है दोस्तों फिनलैंड के साथ। फिनलैंड की जो प्रधानमंत्री हैं सना मरीन है और हैप्पीनेस में इसकी दुनिया में पहली पोजीशन है और हमारी पोजीशन 136वीं है। दोस्तों नोकिया फिनलैंड की कंपनी थी जिसने हमारे देश में राज किया था, बाद में माइक्रोसॉफ्ट ने उसको खरीद लिया जब उसके बुरे दिन आए। बुरे दिन क्यों आए? इस कहानी से आप एक शिक्षा ले सकते हैं, कॉम्पिटिटिव मार्केट में जीना कैसे है। कॉम्पिटिटिव मार्केट में आपको अपडेट रहना है, अपग्रेड रहना है। नोकिया एक ऐसा मार्केट का किंग था, भारत में कोई भी एयरटेल का रिचार्ज कराने जाता था तो बोलता था नोकिया में रिचार्ज कर दो। उस बेचारे गांव वाले को यह नहीं पता था कि ये नोकिया में एयरटेल लगा है कि रिलायंस लगा है कि वोडाफोन लगा है, उसको तो ये पता था कि हम नोकिया यूज करते हैं। उस देश में नोकिया कैसे खत्म हो गया? क्योंकि एक फ्री का सॉफ्टवेयर आया था एंड्रॉयड, जिसको उसने एक्सेप्ट नहीं किया। उसको उसने एक्सेप्ट नहीं किया दोस्तों, उसने कहा हम सिम्बियन पे ही चलेंगे, पुराने पैटर्न पे। एंड्रॉयड चाइनीज कंपनी यूज करते चले गए, वो आगे निकल गए और नोकिया खत्म हो गया भारत से। इसलिए अपग्रेड हमेशा रहिए, अपडेट हमेशा रहिए, वरना आप कंपटीशन से बाहर हो जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा। एक बहुत बड़ा कंपटीशन का दौर है। तो दोस्तों यहां पे क्वांटम कंप्यूटिंग पर वर्चुअल सेंटर इसीलिए स्थापित हो रहा है और ये तीन जगहों पे इसके लिए जो है कि दोस्तों बात चल रही है, आईआईटी मद्रास में, आईआईएसईआर पुणे में और सीडैक पुणे में। दोस्तों अभी परम पुरोल एक सुपर कंप्यूटर की भी जो है कि दोस्तों आज सुबह मैंने आप लोग को पढ़ाया, परम पुरोल। तो दोस्तों यहां पे virtual network centre of on computer quantum computing के लिए इन तीनों जगहों को रखा गया। आईआईटी हैदराबाद में दोस्तों 5G और 6G का जो है कि एक टेस्टिंग हुआ था। अभी 5G की एक टेस्ट बेड टेस्टिंग जो आईआईटी मद्रास में भी हुई है और हाइपरलूप के लिए भी आईआईटी मद्रास में हुआ है।
भूटान ने जो है हैप्पीनेस को अपना आधार सबसे पहले बनाया था। हैप्पीनेस को अपना आधार बनाने वाला पहला देश भूटान था। दोस्तों, किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने विभिन्न परियोजनाओं से संबंधित शिकायतों को ऑनलाइन दर्ज करने में लोगों की मदद करने के उद्देश्य से एक जन निगरानी ऐप लॉन्च किया है? तो वो जम्मू कश्मीर ने जन निगरानी ऐप लॉन्च किया है। जम्मू कश्मीर ने जन निगरानी ऐप लॉन्च किया है। दोस्तों, इसने अभी परिसीमन हो रहा है, जहां 90 सीटें यहां पे जो है कि बनाई गई हैं, जिसमें जम्मू में दोस्तों 43 सीटें बनाई गई हैं और कश्मीर में 47 सीटें बनाई गई हैं। ठीक है, क्लियर है? चलिए, बहुत बढ़िया। दोस्तों, बिलिटी इलेक्ट्रिक ने हाल ही में किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा electric three wheeler manufacturing plant स्थापित करने की घोषणा की है? तो दोस्तों यहां पे three wheeler, electric three wheeler manufacturing plant Telangana में बनेगा। दोस्तों ये कैलिफोर्निया की कंपनी है बिलिटी इलेक्ट्रिक, ये अमेरिका की कंपनी है। ओला ने अभी तमिलनाडु में सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक स्कूटर की फैक्ट्री बनाई थी, है ना, बनाई थी। दोस्तों बात कर रहे हैं तेलंगाना की कि तेलंगाना में इसे बनाया गया है। तो तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद है, जिसे वर्ल्ड ट्री सिटी घोषित किया गया मुंबई के साथ। इसे सिटी ऑफ गैस्ट्रोनॉमी चुना गया और मुंबई को सिटी ऑफ फिल्म भी चुना गया। के चंद्रशेखर राव यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, गवर्नर हैं तमिलिसाई सौंदरराजन, ये पुडुचेरी की भी है। फ्लिपकार्ट ने यहाँ मेडिसिन फ्रॉम द स्काई शुरू किया है। उत्तराखंड ड्रोन का यूज करके मेडिकल सप्लाई देने वाला पहला राज्य बना है। और आपदा में लोगों को फंसे होने के बाद ड्रोन का यूज करने वाला भी उत्तराखंड पहला है। खैर, यहाँ बात तो तेलंगाना की हो रही है। तो कुंभ मेले के बाद दूसरा सबसे बड़ा जो मेला है वो मेदाराम जतारा मेला यहीं लगता है, आदिवासियों का मेला। पत्थरों का संग्रहालय दोस्तों हैदराबाद में ओपन किया गया। हैदराबाद में ही आपका जो है भारत डायनेमिक लिमिटेड है जो मिसाइल बनाता है, आकाश वकाश सारी मिसाइल। दोस्तों कोविन की जो मैन्युफैक्चरर है भारत बायोटेक, वो भी हैदराबाद में है। और बायोलॉजिकल, भारत बायोलॉजिकल जो कंपनी है वो भी यहीं पे है, जो 5 से 12 साल के जो है बच्चों को जो वैक्सीन लगने वाली है कॉर्बोवैक्स, वो जो दोस्तों इसी ने बनाई है। भारत बायोटेक की जो हेड है सुचित्रा इल्ला, इसको, इनको और कृष्णा इल्ला को पद्म भूषण दिया गया। 17 लोगों को पद्म भूषण दिया गया था। और सुचित्रा इल्ला को सीआईआई की साउदर्न रेंज का हेड भी बनाया गया है।
International yoga academy, Heartfulness yoga academy की शुरुआत दोस्तों आधारशिला रखी गई है आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल जी के द्वारा। इस बार 21 जून को योगा डे मैसूर में मनाया जाएगा, कर्नाटक में, ये भी याद रखिएगा। और योगा एक फेस्टिवल मनाया गया आपका सऊदी अरब के जिद्दा में भी, ये भी याद रखिएगा। और एक वायु नाम से योगा यूनिवर्सिटी भारत के बाहर अगर ओपन की गई है वो तो लॉस एंजलिस में ओपन की गई है। सबसे बड़ा म्यूजियम तो वो कलकत्ता वाला है, सबसे पुराना भी है। दोस्तों 216 फीट की स्टेच्यू ऑफ इक्वलिटी यहाँ पे शुरू किया जो है बनाई गई है स्वामी रामानुजाचार्य जी की हैदराबाद में। तेलंगाना दोस्तों खुले शौच में मुक्त गांव में जो है दोस्तों हाईएस्ट नंबर लाता है, ओडीएफ फ्री किया है। सांसद आदर्श ग्राम योजना के टॉप टेन गांव में जो है सात गांव यहीं के हैं। श्यामा प्रसाद रर्बन मिशन में भी दोस्तों तेलंगाना ने ही टॉप किया है। स्त्री योजना भी तेलंगाना ही चला रहा है दोस्तों। रायतू बंधु, रायतू वेदिका योजना जो किसानों को आर्थिक मदद देने वाली योजना है, उड़ीसा में कालिया योजना है और देश में किसान सम्मान निधि पीएम किसान योजना है। <clears throat> इसके बाद दोस्तों आईपीएल की तरफ फुटबॉल का लीग होता है इंडियन सुपर लीग आईएसएल, ये इस बार हैदराबाद फुटबॉल क्लब ने जीता है। मोहम्मद आजम को दोस्तों यहाँ पे जो है युवा पुरस्कार मिला। मखसूसी साहब को common point of light award मिला हंगर हैज नो रिलीजन चलाने के लिए, दोनों लोग हैदराबाद के ही। तेलिया रुमाल जीआई टैग दोस्तों प्राप्त हुआ हैदराबाद के बेगमपेट एयरपोर्ट पर। दोस्तों इस बार का विंग्स इंडिया प्रोग्राम हुआ है जिसमें कि कोचीन एयरपोर्ट को कोविड चैंपियन अवार्ड मिला है और केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट को बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड मिला है और इन्वायरमेंट और सस्टेनेबल जो अवार्ड मिला है छत्रपति शिवाजी महाराज एयरपोर्ट को। दोस्तों रुद्रेश्वर टेम्पल जिसे कि रामप्पा टेम्पल भी कहा जाता है, ये पहला मंदिर है जो जिस मंदिर जिसने मंदिर को बनाया है, खंभों पे नक्काशी करी है चालीस साल तक, उसके नाम से मंदिर है। रामप्पा उस शिल्पकार का नाम है। रुद्रेश्वर टेम्पल दोस्तों शंकर जी का टेम्पल है जो भारत का उनतालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट यूनेस्को ने चुना है। बहुत सुंदर कलाकृति है। चालीसवां चुना है धोलावीरा को जो कच्छ गुजरात में है, इंडस वैली सिविलाइजेशन का शहर है। एसबीआई ने नेहरू जूलॉजिकल पार्क में पंद्रह टाइगर्स को गोद भी लिया है एसबीआई ने। भारत का पहला जो है urban forest park mobile app इन्होंने शुरू किया। ई गवर्नेंस पे नेशनल कॉन्फ्रेंस इन्होंने हैदराबाद में शुरू किया। भारत का पहला ladies industrial park 100% women owned FLO industrial park यहीं पे बनाया गया। फिक्की की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन की हेड जो है वो जयंती दालमिया है और फिक्की के हेड कौन है?
फिक्की के हेड कौन है? संजीव आ, नहीं यार, सीआईआई के हेड संजीव बजाज है और फिक्की के हेड जो है संजीव मेहता है, नहीं ना है? मैं बार बार इसी में कंफ्यूज हो जाता हूं। संजय बजाज और संजीव मेहता। और नैस्कॉम के हेड हैं, क्या नाम है उनका, कृष्णमूर्ति रामानुजन। इसी समय मैं कंफ्यूज हो जा रहा हूं, ये सब जो इधर बीच बदले हैं, सीआईआई, फिक्की और नैस्कॉम, ये तीनों बदल गए, समझ गए दोस्तों। इसके बाद बात करें क्रॉस डाइवर्सिफिकेशन इंडेक्स, फसल विविधताकरण सूचकांक जारी करने वाला पहला राज्य है। सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए भारत की पहली एम्बुलेंस जारी करने वाला ये पहला राज्य है। एसबीआई ने यहाँ पे हैदराबाद में आईआईएसी ओपन किया है centre, innovation incubation and acceleration centre open किया है। आरबीआई ने एक सीआरपीसी सेंटर चंडीगढ़ में ओपन किया है, one triple four eight toll free number के साथ। आपको कोई भी कंप्लेन हो बैंक की, कोई भी फ्रॉड आपके साथ हुआ हो, बैंक की किया हो, गूगल पे ने किया हो, अमेजॉन ने किया हो, वन ट्रिपल फोर एट दबाइए, ठीक है, समझ गए। चलो, आईआईटी हैदराबाद ने अभी वो भी किया है जो है आपके फाइव जी सिक्स जी का जो है मीमो का मीमो का जो है कि टेस्ट किया है, मल्टीपल इनपुट मल्टीपल आउटपुट का जो है परीक्षण किया है। आईआईटी हैदराबाद ने बायो ब्रिक से भी जो है बिल्डिंग बनाई थी, बिल्कुल सही कहा आपने शिवानी, समझ गए दोस्तों। हैदराबाद में अमेजॉन ने दुनिया का सबसे बड़ा कैंपस भी ओपन किया। अमेजॉन ने दुनिया का सबसे बड़ा कैंपस कहां ओपन किया? हैदराबाद में, ठीक है दोस्तों। सभी 100 स्मार्ट शहरों को किस तारीख तक एकीकृत कमांड और नियंत्रण केंद्र मिल जाएंगे? ऑल इस 100 smart city will get integrated command and control centre. तो दोस्तों सभी स्मार्ट सिटी में इंटीग्रेटेड कमांड और कंट्रोल सेंटर जो है ये स्थापित है। जैसे हम लोग का जो एक नहीं है स्टूडेंट है प्रीतम प्रजापति, वो वाराणसी के इसी सेंटर में बैठता है। जो अभी आया था हमारे यहाँ मिठाई विठाई खा के गया, वो इसी सेंटर में बैठता है। इंटीग्रेटेड जो है कमांड और कंट्रोल सेंटर में बैठता है, पूरा बनारस का सारे चौराहे का और सब चीज का निगरानी रखता है पूरा कि कहाँ क्या चल रहा है। तो दोस्तों ये सभी 100 स्मार्ट सिटीज में लगाए जाएंगे, ऐसा केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी जी ने कहा है, ठीक है।
दोस्तों निम्नलिखित में से किसने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? Who among the following has retired from international cricket? International cricket से संन्यास ले लिया है दोस्तों केरॉन पोलार्ड ने। केरॉन पोलार्ड ने दोस्तों इंटरनेशनल क्रिकेट से क्या कर लिया है? संन्यास ले लिया है। वेस्ट इंडीज की कैपिटल का नाम मैंने पूछा था, हमको लोग नहीं बता पाए। फिर जो है, हाँ पीयूष सर का लाडला, बिल्कुल सही, प्रीतम प्रजापति को आपने सही पहचाना, अनुराग कफालतिया जी। तो दोस्तों अगर हम लोग देखा जाए तो वेस्ट इंडीज कोई देश है ही नहीं कि उसकी कोई कैपिटल होगी। कई देशों ने मिलकर के, जमैका अमेरिका जैसे देशों ने मिलकर के एक टीम बनाई है क्रिकेट की, जिसे वेस्ट इंडीज कहा जाता है। बात समझ में आ रही है? तो, तो गुरु तेग बहादुर जी की जयंती कब मनाई गई थी? 400वीं जयंती, जिसमें लाल किले पे एक बहुत भव्य आयोजन जो है किया गया था। तो ये दोस्तों 21 अप्रैल को मनाई गई थी। किस दिन मनाई गई थी? 21 अप्रैल को मनाई गई थी। दोस्तों भारतीय क्रिकेटर को विजडन के five cricketer of the year में नामित किया गया है। किस क्रिकेटर को किया गया? एक तो जसप्रीत बुमराह थे, जसप्रीत बुमराह। दूसरे कौन है? बुमराह तो दिख रहे हैं, दूसरे हैं रोहित शर्मा। तो दोस्तों आज का सेशन हम लोग इतना ही पे रखते हैं, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो अभी लास्ट के दो तीन हुए हैं वो तो कल भी हो चुके थे, तो अब आगे मुझे लगता है रिपीटेड क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो इसलिए अभी आगे नहीं चलेंगे, नए क्वेश्चंस के साथ कल फिर हाजिर होंगे। ओके, तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। सात बजे सभी प्लस Subscription वाले पहुंच जाइएगा अपने जो है बैंकिंग अवेयरनेस के गेम चेंजर बैच में, ठीक है? ओके, बाय बाय, खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, bye bye, take care, God bless you all.